इस वीडियो में अभी बताऊंगा आपको आपके जो फिजिकल ग्राउंड में क्या क्या होने वाला है, कैसे कैसे होने वाला है, कैसे प्रोसेस रहेगा, क्योंकि सबसे ज़्यादा डाउट इसी को लेके है। तो मैं एक एक पॉइंट पे बताऊंगा आपको क्या क्या होने वाला है। सबसे पहले क्या होगा वहाँ पे, जैसे ही आप ग्राउंड में जाओगे तो वहाँ पे क्या होने वाला है। देखो, आप फिजिकल जिस भी लोकेशन पे आपका, जहाँ पे भी आपकी लोकेशन दे रखी है, चाहे कोई भी सिटी हो, वहाँ पे आप फिजिकल ग्राउंड में जाओगे तो वहाँ पे आपके जैसे यूनिट में एंटर करते हो, मान लो मेन एंट्री गेट है, ये यहाँ पे एंट्री करोगे तो आपसे दिया जाएगा एक आईडी कार्ड, आईडी कार्ड वो आपका आधार कार्ड भी हो सकता है, वोटर कार्ड भी हो सकता है, ड्राइविंग लाइसेंस भी हो सकता है, और admitcard, admitcard, ये admitcard और आईडी कार्ड दोनों चेक करने के बाद आपकी एंट्री हो जाएगी अंदर की तरफ। अंदर तो फिर क्या है, आपको ग्रुप में बिठा दिया जाएगा ऐसे लाइन में, एक लाइन ये होगी, एक ये होगी, एक ये होगी। लाइनों में हो सकता है वो जितने जितने ग्रुप बनाएंगे, हो सकता है इसमें तीस तीस कैंडिडेट हो या चालीस पचास पचास का। मान लो एक ग्रुप की एक लाइन सत्तर सत्तर की मान के चलो, या सत्तर से सौ कैंडिडेट की एक लाइन होगी, सत्तर से सौ कैंडिडेट की एक एक लाइन बना ली जाएगी ऐसे ऐसे। ये आपके अंदर बैठाने के बाद ग्रुप बना लिए जाएंगे। उसके बाद क्या है, एक लाइन को उठा के, मान लो ये लाइन बैठी हुई है, ये लाइन नंबर एक है, ये लाइन नंबर दो है, ये लाइन नंबर तीन है, ये तीन मान लो इसमें सौ सौ के ग्रुप बने हुए हैं, सौ कैंडिडेट एक लाइन के अंदर है। यहाँ से आपको ये रोड बना हुआ है, मैक्सिमम आपको रोड मिलेगा। तो क्या है, ये हो सकता है सीधा भी हो, तिरछा भी हो, जैसे भी हो सकता है। ये आपका लास्ट फिनिशिंग लाइन है सोलह सौ एम, यहाँ पे एंड हो रहा है इसका। तो यहाँ पे क्या है, फर्स्ट ग्रुप को उठा के यहाँ पे लाया जाएगा। इसमें क्या कैंडिडेट आगे पीछे भी हो जाते हैं काफ़ी लाइन में, ऐसे ऐसे लाइनें लाइन में बैठ जाओगे आप आके। उसके बाद क्या है, जैसे ही जो मैन एडम अफसर होगा, जो भर्ती को देख रहा है, जो भी कमांड कर रहा है, वो टाइमिंग सेट करके गो गो बोलेगा। गो बोलते ही आपकी रनिंग शुरू हो जाएगी यहाँ पे। फिर जैसे जैसे आगे की तरफ आपको जो अफसर गो बोला है, वो हो सकता है जिप्सी वगैरह में हो, जिप्सी वगैरह में होगा तो वो उसकी जिप्सी आगे चलती रहेगी आपसे कम से कम सौ डेढ़ सौ मीटर के फासले पे। और यहाँ पे बाकी जवान खड़े रहेंगे, फौजी जो भी है भर्ती के अंदर जो डिटेल है वो दोनों तरफ रहेंगे सड़क के आपकी फिजिकल के दौरान। तो वो अफसर यहाँ पे आपसे पहले पहुँच के यहाँ पे खड़ा हो जाएगा।
और वो टाइमिंग नोट करता रहेगा। छः मिनट दे रखी है तो छः मिनट तक जितने कैंडिडेट आ रहे हैं, मतलब जितना भी छः मिनट या पाँच पचास जो भी फिक्स है, जितने कैंडिडेट आ रहे हैं उनको पकड़ लेंगे और रस्सा उठा दिया जाएगा। बाकी रह गए उनको अलग से हो सकता है यहाँ पे बना हो या कहीं और हो, तो उनको रिजेक्शन स्टैंड में भेज दिया जाएगा। इनको एक जगह इकट्ठा कर लिया जाएगा जो रिजेक्ट हो गए, जिनकी रेस नहीं हुई। अभी क्या है, जो रनिंग कंप्लीट करके, रनिंग कंप्लीट होने के बाद जितने भी है, अगर 25 है या 30 कैंडिडेट जिन्होंने भी रनिंग कंप्लीट करी है, उनको मान लो कैंडिडेट fireman का है तो उनको fireman वालों को मान के चलो आप, fireman वालों को फिर ये जो कैंडिडेट है, जो 25 कैंडिडेट आए हैं, इनको फिर यहाँ पे बैठा लिया जाएगा। जो वहाँ पे रेस कंप्लीट करके लेके आ जाएंगे, यहाँ पे बैठा देंगे सभी को एक लाइन में। यहाँ पे हाइट होगी, हाइट हो जाएगी, चेस्ट हो जाएगी यहीं पे चेस्ट, और यहाँ पे वेट हो जाएगा। हाइट चेस्ट वेट कंप्लीट होते ही अगर इसमें कोई कैंडिडेट निकल जाते हैं तो उनको अलग से बिठा लिया जाएगा, रिजेक्ट कैंडिडेट को, रिजेक्ट को यहाँ पे भेज दिया जाएगा, और जो पास कर जाते हैं उनको एक लाइन में यहाँ पे बिठा लिया जाएगा। फिर यहाँ से क्या है, उनको लेके जाया जाएगा रोप क्लाइंबिंग के लिए। रोप क्लाइंबिंग, यहाँ पे रोप क्लाइंबिंग कराई जाएगी। अभी इसमें से मान के चलो 25 कैंडिडेट उन्होंने पकड़ रखे हैं, 25 में से 5 हाइट और चेस्ट में निकल गए, वेट में निकल गए, तो 20 कैंडिडेट जा रहे हैं, तो इनको यहाँ पे लिया जाएगा रोप क्लाइंबिंग में। जो रोप क्लाइंबिंग में क्वालिफाई कर जाएंगे फिर उसको, उसके बाद उनको खाई जंप करवाने के लिए लेके जाएगा, जो लगभग 9 फीट की होगी। आप खाई जंप कर जाओगे, खाई जंप करने के बाद आपको लेके जाया जाएगा वेट उठाने के लिए। वेट जो आप कट्टे बोलते हैं या जो भी है, अगर वेट उठाने, कट्टा उठाना है तो आपको कट्टे रखे हुए मिलेंगे यहाँ पे, और ऐसे लाइनिंग होगी, मतलब यहाँ पे आपके एक सौ तिरासी मीटर का ग्राउंड बना होगा यहाँ से यहाँ तक, तो वो कट्टा उठा के आपको आगे की तरफ लेके जाना है यहाँ तक। हो सकता है कई बार ये एक सौ तिरासी मीटर ना हो, कम हो, आपको कट्टा उठाना है तो आपको कट्टे को उठा के यहाँ तक लेके जाना है, ये अगर कम हुआ तो और वापस भी लेके आना है, मतलब आपका एक सौ तिरासी मीटर पूरा करना है। अगर इसमें कट्टा नहीं उठवा रहे, fireman लिफ्टिंग करवा रहे हैं, क्योंकि उसमें नोटिफिकेशन में fireman लिफ्टिंग के बारे में लिखा है, भाई एक आदमी को लेके जाना है, तो अगर fireman लिफ्टिंग कराते हैं तो वो प्रोसेस ऐसे रहेगा। जो जितने भी अप्रोक्सीमेटली 20 कैंडिडेट क्वालिफाई करके आए हैं, तो 20 कैंडिडेट को ऐसे 1 2 3 4 5 6 7 8 10 ऐसे मतलब इनकी जोड़ी बना ली जाएगी। ये कैंडिडेट इसको उठा के लेके जाएगा एक सौ तिरासी मीटर।
ये कैंडिडेट जो आगे वाला है इसको उठा के लेके जा रहा है। फिर ये क्या है, ये जो आगे वाला कैंडिडेट सही ले गया तो उसको उठा के वो दूसरा कैंडिडेट वापस लेके आएगा, ऐसे fireman लिफ्टिंग करते हुए। फिर ये प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद जो बंदे क्वालिफाई कर जाते हैं इस इन सभी फिजिकल में, तो फिर क्या है, उनके जो admitcard है, admitcard पे स्टैंप लगाई जाएगी, आप क्वालिफाई करे हो या नहीं करे, पास और फेल की, पास और फेल। जो कैंडिडेट पास है उनके पास की लगा दी जाएगी, जो फेल है फेल है फेल की, और उनका डाटा कंप्यूटर में कंप्यूटर में अपडेट कर देंगे। और आपको जो admitcard है उसके ऊपर स्टैंप लगी हुई है वो अपने पास संभाल के रखना है। तो ये पूरा प्रोसेस रहेगा। अभी मैं ट्रेडमैन की बात करता हूँ, ये मैंने fireman का बताया था। ट्रेडमैन में वैसी एंट्री होगी आपके admitcard वगैरह देख के, लेकिन जो एडमिट का जो आपके मैं बीच में वो रह गया, सॉरी, जो पास और फेल की स्टैंप लगाएंगे ना इस टाइम, जब स्टैंप लग रही होगी आपके उस टाइम हो सकता है डॉक्यूमेंट चेक किए जाए, टेंथ की डीएमसी वगैरह जो भी आपने डॉक्यूमेंट लगा सके हैं, तो उस टाइम डॉक्यूमेंट वगैरह चेक करके ही आपके स्टैंप लगाएंगे। तो आप नोट कर लेना, ये स्टैंप आपके लास्ट में लगाएंगे डॉक्यूमेंट चेक करके ही। अभी ट्रेडमैन मेट की बात करता हूँ। ट्रेडमैन मेट में सारा वही प्रोसेस रहेगा एंट्री का, तो आपकी रनिंग हो जाएगी, आप मतलब बैच बना दिए जाएंगे, रनिंग हो जाएगी, आपने 1500 मीटर कंप्लीट कर दिया है 6 मिनट में। फिर जैसे ये मतलब ये 30 कैंडिडेट पास कर क्या है, तो फिर क्या है उनको 1-2 मिनट का रेस्ट दिया जाएगा। उसके बाद इनको डायरेक्ट कट्टे रखे होंगे ऐसे ऐसे यहाँ पे खड़े कर दिया जाएगा, कट्टा उठा के आपको 200 मीटर लेके जाना है और अपनी मतलब फिजिकल का जो भी 200 हो सकता है 100 मीटर लेके जाना हो, 100 मीटर वापस लेके आना हो, ये तो हो सकता है 100 मीटर ले दे यहाँ पे लेके जाओगे और 100 वापस लेके आओगे, हो, या हो सकता है पूरा 200 मीटर लेके जाना हो, तो वो उन पे डिपेंड करेगा। तो ये कंप्लीट होने के बाद, क्योंकि ट्रेडमैन के अंदर हाइट चेस्ट वेट कुछ होता नहीं, तो उसके बाद क्या है आपके डॉक्यूमेंट भी चेक किए जाएंगे। डॉक्यूमेंट डॉक्यूमेंट चेक करने के बाद जो बंदे इसमें भी सही क्वालिफाई हो जाते हैं तो उसके admitcard पे पास और फेल की स्टैंप लगा दी जाएगी और कंप्यूटर में डाटा अपडेट कर दिया जाएगा। तो यही प्रोसेस रहेगा, बाकी कोई प्रोसेस नहीं रहने वाला, अलग से कोई मेडिकल नहीं होने वाला उस टाइम आपका, और कोई अलग से प्रोसेस नहीं होने वाला, ये एक ही दिन में ख़त्म हो जाएगा आपका सारा प्रोसेस। तो मैंने, मेरे को लगता है मैंने सही से बताया होगा। अगर आपको सही लगी ये जानकारी तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना और वीडियो को शेयर करना। जय हिंद दोस्तों।